हरियाणा से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें ठेठ हरियाणा न्यूज़।
नमस्कार, स्वागत है आपका ठेठ हरियाणा न्यूज़ में और मैं हूं आपके साथ संजना। आज हम चर्चा करेंगे कोविड 19 को लेकर। जी हां, जैसा कि आप सभी को पता है, कोरोना वायरस को लेकर पूरे देश भर में जो हालात हैं, आज हम उन पर चर्चा करेंगे। धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में एक ही दिन में कोरोना के चार पॉजिटिव मामले मिलने से हड़कंप मच गया है। एक मामला सेक्टर तीन तो एक मामला आज़ाद नगर और दो मामले लक्ष्मण कॉलोनी में कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। प्रशासन इलाकों को कंटेनमेंट जोन बनाकर सील करने की तैयारी में जुटा है और पीड़ितों को आदेश अस्पताल शाहबाद में भर्ती करवाया गया है। दरअसल पीड़ित व्यक्ति सेक्टर तीन में एक किराए के मकान में रह रहा था और हुड्डा सेक्टर में डाली जा रही गैस पाइपलाइन का कर्मचारी है। पीड़ित व्यक्ति के साथ तीन अन्य लोगों का टेस्ट कराया गया है, जिनकी रिपोर्ट आनी अभी बाकी है, जिन्हें होम क्वारंटाइन किया गया है। इसके अलावा आज़ाद नगर में एक महिला कोरोना पॉजिटिव मिली है, जिसकी ट्रैवल हिस्ट्री बताई जा रही है तथा लक्ष्मण कॉलोनी में भी दो लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। सेक्टर पाँच पुलिस चौकी प्रभारी महेंद्र सिंह ने मामले की पुष्टि करते हुए कहा है कि प्रशासन के आदेश अनुसार सेक्टर तीन को सील किया जा रहा है। उन्होंने लोगों से अपील की है कि पुलिस से सहयोग करें, वह बहुत ज़रूरी होने पर ही घरों से बाहर निकलें। वहीं थानेसर के विधायक सुभाष सुधा ने चार लोगों के कोरोना पॉजिटिव होने की पुष्टि करते हुए लोगों से एहतियात बरतने, सोशल डिस्टेंसिंग की पालना, मास्क लगाने तथा घरों से कम निकलने यानी लॉकडाउन का पालन करने की अपील की है। धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। तमाम ज़रूरी जानकारियों के लिए हमसे जुड़े रहें। हमारे चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।